यूएई में हो रहे IPL 2020 में जीत की दावेदार मानी जा रही Chennai super kings की टीम के दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज Ravindra jadeja अभ्यास मैच के दौरान ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी कर क्रिकेट जगत में तहलका मचा दिया है। दोस्तों, अगर आप भी Ravindra jadeja को बेहतरीन ऑलराउंडर बल्लेबाज मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको बता दें, Ravindra jadeja का ये आक्रामक अंदाज देखकर IPL 2020 में सभी टीमों के दिग्गज गेंदबाज भी थर-थर कांप रहे हैं। दरअसल अनुभवी बल्लेबाज सुरेश रैना के भारत वापस लौटने के बाद Chennai super kings की बल्लेबाजी कमजोर मानी जा रही थी, लेकिन क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो Ravindra jadeja ही Chennai super kings के ऐसे इकलौते बल्लेबाज हैं जो सुरेश रैना की कमी को पूरा करने की क्षमता रखते हैं। Ravindra jadeja की खासियत यह है कि बल्लेबाजी के साथ-साथ गेंदबाजी के दम पर भी सीएसके की टीम को जीत दिलाने की क्षमता रखते हैं। मैदान पर उतरते ही ताबड़तोड़ चौके छक्के लगाने वाले Ravindra jadeja जब लय में हो तो दुनिया के किसी भी गेंदबाजी आक्रमण को ध्वस्त करने की क्षमता रखते हैं। आखिर कौन भूल सकता है पिछले साल ICC world cup के सेमीफाइनल मुकाबले में न्यूजीलैंड के खिलाफ खेली गई Ravindra jadeja की उस ऐतिहासिक पारी को, जब जडेजा ने मैदान पर अकेले ही कोहराम मचा दिया था। दरअसल उस मैच में छोटे लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया की बल्लेबाजी ताश के पत्तों की तरह बिखर गई। स्टार बल्लेबाज केएल राहुल, विराट कोहली, रोहित शर्मा, ऋषभ पंत जैसे दिग्गज बल्लेबाज सस्ते में ही पवेलियन लौट गए। भारत की तरफ से Ravindra jadeja ही इकलौते ऐसे बल्लेबाज थे दोस्तों जिन्होंने डटकर कीवी गेंदबाजों का सामना किया। जडेजा की धुआंधार बल्लेबाजी देखकर एक समय ऐसा लग रहा था कि भारत आसानी से जीत हासिल कर लेगा, लेकिन Ravindra jadeja के आउट होने के साथ ही भारत की जीत की उम्मीदें खत्म हो गई हैं। खैर, भले ही भारत वो मैच हार गया, बावजूद इसके दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज Ravindra jadeja ने तूफानी पारी खेल करोड़ों भारतीय फैंस का दिल जीत लिया। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो इस बार आईपीएल में Ravindra jadeja Chennai super kings के लिए फिनिशर बल्लेबाज की भूमिका निभा सकते हैं। हालांकि देखा जाए तो सीएसके के पास महेंद्र सिंह धोनी जैसा विश्व चैंपियन फिनिशर बल्लेबाज है। बावजूद इसके क्रिकेट फैंस की निगाहें टिकी रहेंगी शानदार फॉर्म में चल रहे दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज Ravindra jadeja पर। आपको बता दें, Ravindra jadeja के फैंस की तरफ से दावा किया जा रहा है कि आईपीएल के पहले मुकाबले में Mumbai indians के खिलाफ Ravindra jadeja 400 की स्ट्राइक रेट से मात्र 25 गेंद की पारी में शतक लगा सकते हैं। दोस्तों, आपको क्या लग रहा है, क्या Ravindra jadeja कर पाएंगे ये अद्भुत कारनामा? कमेंट्स करके अपनी राय हमें जरूर दें।